तो ये देश की धन दौलर्ट को लुटाने में मिस्टर नरेंदर मोधी लगे हैं याद रखे देश के आजाद होने के बाद जितना करजा पचास साल में हिंदोस्तान के उपर हुआ उससे ज्यादा करजा नरेंदर मोधी की सरकार ने आठ साल में हिंदोस्तान के उपर करवा देश करजे में डूबा हुआ है और देश की संपदा को लूटा जा रहा है पब्लिक सेक्टर बरबाद किया जा रहा है तो कहना चाहिए कि देश को बेचने पे डाला हुआ है मिस्टर मोदी की सरकार पुंजी पतियों की जेबें भरने में लगी हुई थी 2020 मार्च में लगा लॉकडाउन 2021 मार्च में एक साल जब पूरा हुआ मोदी की सरकार के आंकड़े क्या बताते हैं मोदी की सरकार के आंकड़ों से मालूम हुआ के अमबानी ने 128 फीसादी मुनाफ़ा कमाया जब हमारे लोगों की रोजी रोटी छिनी हुई थी मिस्टर रडानी ने 480 रतीशत मुनाफ़ा कमाया उसी एक साल के पीरियड में उसी एक साल के पीरियड में इस देश के खरपपतियों ने साड़े बारा लाह करोड रुपए की पूंजी कठी किए जो स्पेशल उस समय उन्हें अपनी पूंजी बढ़ाई और उसी वक्त के अंदर हमारे देश के श्रमिकों की वेतन भी कटाउती हुई लोगडाउन का वेज नहीं मिला रोजगार छिन गए और घरों को वापिस आए जिस मनरेगा के स्कीम को नरेंदर मोदी खतम करना चाहते थे उसी मनरेगा की स्कीम में लोगों ने आ करके सांस लेके कुछ लोगों ने अपनी रोजी रोटी पाए और नरेंद्र मोधी की सरकार ने उस मनरेगा का बजट भी लगातार घटाया है इस पूरी दोड़ के अंडर अब जब उन्होंने श्रम कानूनों को बदलने की बात की है तो बीड़ी मजदूरों के वेलफियर बोर्ड को सोशल सिक्यूरिटी के कानून में डंप कर दिया है कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के वेलफियर बोर्ड को ईयसाई में और सोशल सिक्यूरिटी के कानूनों के साथ डंप कर दिया है इसी तरीके से एक एक करके हमारी एसाई हमारी प्रविडन फंड के कानून और बहुत से समाजिक सुरक्षा के कानून एकी जगापा डंप कर दिये हैं जितनी सुविधाएं मिल रही थी उन सुविधाओं को रोक दिया है और गैर बराबरी तेजी से बढ़ रही है अभी हिंडन की रिपोर्ट आई अडानी के पुंजी इतनी तेज कैसे बढ़ गई कैसे चीटिंग की गई कैसे देश की जनता का पैसा लूटा गया उस हिंडन रिपोर्ट से मालूम होता है और हिंदोस्तान की सरकार परलेमेंट में बहस नहीं चाहती थी उनको जवाब देना पड़ेगा कि अडानी की पुंजी जो कुछ बरसों पहले पुंजी पतियों में उनहत्तरवे स्थान पे थे वो अचानक दूसरे और तीसरे स्थान पे कैसे पहुँच गए उनकी पुंजी लाखों करोड़ों में कैसे हो गई हिंडर रिपोर्ट ने हवाला दिया है तीस हजार करोड हमारी LIC पब्लिक सेक्टर की जो जनता का पैसा है उस LIC में वो नरेंद्र मोधी की सरकार के कहने पे अडानी की कमपनियों में लगाया गया ब्यालीस हजार करोड रुपिया सरकारी बैंक, स्टेट बैंक ओफ इंडिया का प्रधान मंत्री के कहने पे अडानी की कमपनियों में लगाया गया इसी तरीके से हमारी पेट्रोलियम की गैस की दूसरी तीसरी जितनी सरकारी कमपनिया है पब्लिक सेक्टर है उनको कहा गया कि तुम अडानी की कंपनियों में पैसे लगाओ और जो हमारे यहां के एटक्याद्यक्स जिकर कर रहे थे ये उसी लूट की शिरेणी में आगे बढ़ने का एक और कदम है पहले तो पूंजी पतियों को बाहर भागने दिया पैसा लूट के हमारी जनता का सरकारी बैंकों से भाग गए जो देश के अंदर थे उनकी लूट की बचाने के लिए सॉल्वेंसी का कानून ले आए और आप ये तीसरा नया शगूफा है कि जो लुटे रहे हैं उनके साथ समझोता करो तो ये देश की धन दौलर को लुटाने में मिस्टर नरेंदर मोदी लगे हैं याद रखे देश के आजाद होने के बाद जितना करजा पचास साल में हिंदोस्तान के उपर हुआ उससे ज्यादा करजा नरेंदर मोदी की सरकार ने आठ साल में हिंदोस्तान के उपर करवा दिया है देश करजे में डूबा हुआ है और देश की संपदा को लूटा जा रहा है पबलिक सेक्टर बरबाद किया जा रहा है तो कहना चाहिए कि देश को बेचने पे डाला हुआ है ऐसी प्रिसिती में आज हम है और इन स्थित्यों में पिछले साल रिपोर्ट आई थी देश की कुल जो धन दौलत है अंतर राश्टिय रिपोर्ट आती है हर साल में उसमें सारे देशों का नेखा जोखा होता है पैसे हैं उस सो पैसे में से उपर का जो एक फीसदी अमीर है एक सो चालीस करोड में एक फीसदी कितना होगा मुश्किल से डेड़ करोड लोग उनके पास देश के कुल पैसा अगर सो पैसा है उसमें से बाइस पैसा उनके पास है और जो देश की नीचे की जन्दा है, सबसे गरीब से लेके उपर को आते जाओ, 50 फीसदी जहां आ जाए, यानी 70 करोड हिंदोस्ताने, 70 करोड हिंदोस्तानियों के पास, उस 100 पैसे में से केवल 13 पैसा आता है कुल धन दौलत का, ये थी पिछले साल की रिपोर्ट, जो उससे पिछले साल की पेश की गई थी, अब इस साल रिपोर्ट आई, जो पिछले साल की रिपोर्ट को इस साल पेश किया गया है, वो क्या बता रहा है, वो रिपोर्ट और सर्वे बता रहा है, कि ये जो उपर के एक फीसदी लोग थे, सो में से एक तका लोग जिनके पास सो पैसे में से बाइस पैसे था आज उनके पास चालीस पैसे से उपर है और ये जो नीजे के पचास फीसदी लोग थे यानि सतर करोड हिंदुस्तानी जिनके पास सो पैसे में से सिर्फ तेरा पैसे था वो अब घट करके केवल तीन पैसे रह गया है नरेंद्र मोदी बोलते हैं सबका साथ सबका विकास यह सबका साथ सबका विकास नहीं है अडानी आमानी और उनके जैसे पूंजी पतियों का विकास है और हिंदुस्तान की आम जनता का विनाश है इसके साथ साथ जब आप कहते हो हमारी पगार बढ़ाओ हमारे को काम की सुरक्षा दो हम सब को पैंशन का भागीदार बनाओ हमको बिजली पानी शिक्षा सस्ती दो हमारे सिर के उपर भी छट दो हमें कुछ जमीन का टुकड़ा दो सरकार क्या कहती है टेक्स के पैसे से तुमको ये सब कुछ दे दे टेक्स पे बंड करते हैं कुछ लोग और इंकम टेक्स पेर्स के पैसे से तुम्हें दे अब सचाई क्या है सचाई ये है कि ये भी सर्वे हुआ कि GST के जरिये से जो टेक्स का पैसा इकठा हो रहा है तो पता लगे कि अमीर कितना दे रहे है और गरीब कितना दे रहे है तो जो उपर के 10 फीसदी है यानि लगभग 8 करोड लोग वो खुल जो GST का पैसा टेक्स से इकठा होता है उसमें से 100 पैसे में से सिर्फ 3 पैसा दे रहे है और ये जो नीचे की 70 करोड जनता है जिसके पास पूल धन दौलत का केवल 3 पैसे बचा है ये कितना दे रहे है ये 100 पैसे में से 64 पैसा GST के जरिये से सरकार को टेक्स दे रहे और सरकार इनी गरीब गुर्बा को कहना चाहती है कि तुम्हें हम क्यूं दे दे टेक्सपेयर के पैसे से सरकार के मुँपे इस सच्चाई का तमाचा फैकना चाहिए वही गरीब गुर्बा जनता टेक्सपेयर है जिस गरीब गुर्बा जंता के इस पास कुल धन दौलत का इतना सा शेर है कौन देश चला रहा है समाज कौन चला रहा है धन दौलत कौन पैदा करता है खदान में भी मजदूर है उसकी ढुलाई करके फैक्टरी तक पहुंचाने वाला भी मजदूर है फैक्टरी में उस खनिजपदार से स्टील बनाना अब्रक बनाना कपर त्यार होना बॉक्साइड त्यार होना हीरे जवारात का तराशा जाना वो सब भी मजदूर करता है अगर मजदूर आरेन ओर निकाल रहा है स्टील बना रहा है लोंकी छड़े मना रहा है तो मजदूर ही रेल पट्री बिछा रहा है मजदूर ही रेल पट्री के ओपर चलने वाली गाड़ी के इनजन बना रहा है और करमचारी ही उन गाड़ीयों को चला रहा है